दोस्तों, ये जो laptop आप देख पा रहे हैं ये मेरे एक फ्रेंड का है, उसका laptop है ये, और एक्चुअल में ये थोड़ा स्लो काम कर रहा था, मतलब दिक्कत आ रही थी क्योंकि चार जीबी RAM था इसके अंदर। तो उसके मन में एक ही क्वेश्चन था कि क्या RAM Upgrade करना चाहिए या SSD। तो मैंने उसको सब कुछ अच्छे से समझा दिया। तो भाई को अपग्रेड कराना था, मुझे एक कंटेंट मिल गया, तो मैंने सोचा चलो आपको भी ना एक प्रॉपर वीडियो देते हैं। ऑलरेडी मैंने RAM से रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस अभी तक डाल रखा है अपने चैनल पे, बट ये एक जो वीडियो है ना, ये हर एक लोगों के लिए, बिगनर हो चाहे आप मॉडरेट यूजर हो या इवन अगर आपको नॉलेज भी होगा ना, तो ये वीडियो देखो, आपको कुछ ना कुछ जानने को मिलेगा। साथ ही साथ एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि प्लीज यार लाइक कर देना, 2000 लाइक टारगेट है, पार करा देना, और चैनल पे नहीं होंगे पीसी रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट होगा सब्सक्राइब कर देना। अब देखो यार, मैं शॉर्ट में एक स्टोरी आपको बता देता हूँ इस laptop के रिगार्डिंग। अगर आपको डायरेक्टली टेक्निकल चीज जानना है, मेन स्टेप्स जानने हैं, तो इस टाइम स्टैम्प में आप स्किप कर सकते हैं ताकि आपका टाइम बच जाए। बट I will recommend कि ये पूरा चीज आप समझ लो तो आपको और भी क्लैरिटी मिलेगी। तो एक्चुअल में ये जो laptop है मेरे फ्रेंड का है, आई थ्री का सिक्स जनरेशन का है, जहां पर एक हार्ड डिस्क दिया गया है और फोर जीबी का स्टिक दिया गया है इसके अंदर। अब मेरे दोस्त को जरूरत क्या थी कि वो इंटरनेट यूज करता है, मल्टीपल टैब्स वो ओपन करता है, थोड़ा ऑनलाइन ट्रेडिंग ये सब का उसका काम है। तो एक्चुअल में जब भी वो मल्टीपल टैब्स ओपन करता है तो कंप्यूटर ना, मतलब जो ये laptop है, पूरी तरीके से रिस्पॉन्ड अच्छे से नहीं कर पाता है। तो जब उसने मुझसे ये बात बोली तो मुझे समझ में आ गया था कि RAM Upgrade करना है, बट उसके मन में था कि नहीं भैया SSD Upgrade करेंगे काम बन जाएगा। तो देखो इस वाले सिनेरियो के अंदर अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ सीन है ना, तो उस केस में अगर आपको मल्टीपल टैब्स ओपन करने हैं, मल्टीपल एप्लीकेशन अगर आपको ओपन करने हैं, तो RAM ज़्यादा होना चाहिए। चार जीबी RAM मल्टीपल चीज़ अगर आप करोगे, मल्टीटास्किंग करोगे तो नहीं हो पाता है। I hope मैंने ना ये चीज़ आपको बता करके एक थोड़ा सा ना समरी दे दिया होगा कि मैंने इस पे RAM Upgrade क्यों किया SSD Upgrade करने के बजाय। हालांकि हाँ, SSD Upgrade कर देंगे तो और भी फास्ट हो जाएगा, बट हाँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पहला दवा इसको चाहिए था वो था RAM, तो मैंने इसको ना चार की जगह थोड़ा बढ़ा दिया है। तो अब यहाँ पर मेन पार्ट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपके laptop में कितना RAM सपोर्टेड है, कितना स्लॉट है और साथ ही साथ कितना पिन्स आपको मिलता है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको laptop स्क्रीन पे ले जाकर के दिखाता हूँ। मैंने ना अपने फोन से ही रिकॉर्ड कर लिया। तो CPU-Z करके जो एक सॉफ्टवेयर है इसको आपको डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बस नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना, डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप सारी इन्फॉर्मेशन देख पाओगे, CPU के बारे में जानकारी रहेगी और SPD का जो ये टैब है ना, इस पर आपको क्लिक करके सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेंगे कि क्या-क्या आपका स्लॉट अवेलेबल है, पहले से कौन सा मॉडल लगा हुआ है। जैसे हमारे केस में सैमसंग है जिसका पूरा मॉडल नंबर यानी कि पार्ट नंबर लिखा हुआ है, और ये पार्ट नंबर अगर आप सर्च करोगे ना इंटरनेट पे तो आपको मिल जाएगा। तो स्लॉट वन हमारा ये वाला ऑक्यूपाइड है ऑलरेडी फोर जीबी के साथ, स्लॉट टू हमारा खाली है। तो ये वाला सॉफ्टवेयर को अगर आप यूज करोगे ना, ये एप्लीकेशन जो है, इससे ना आपको पता चल जाएगा कि आपके laptop में क्या सीन है पहले से। फोर जीबी RAM होगा, दो स्लॉट है नहीं है, सब कुछ यहाँ से इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा। और ये जो पार्ट नंबर यहाँ पर लिखा है इसको आपको सिंपली ना गूगल कर लेना है, आपको कोई ना कोई वेबसाइट पे सब कुछ इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कितना पिन है और कितना यहाँ पर से फ्रीक्वेंसी सपोर्टेड है। अब देखो यहाँ पर ना आपके पास मल्टीपल ऑप्शन है, आप हायर फ्रीक्वेंसी वाले RAM को भी यूज कर सकते हैं, बट अगर आपका मदरबोर्ड सपोर्टेड नहीं होगा तो वो थोड़ा सा अंडर क्लॉक हो जाएगा, दिक्कत नहीं होगा, लेकिन अच्छा रहेगा आप थोड़े अच्छे वाले RAM स्टिक को खरीदना। मैंने अमेजॉन पे सर्च कर रखा था जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर से जो 260 पिन है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे मैंने 3200 मेगाहर्ट्ज वाला RAM को सेलेक्ट किया था और यही मैंने बोला था उसको ऑर्डर करने के लिए। तो इसका कीमत आप देख सकते हैं, प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक्स आपको मिल जाएंगे टूल्स की और हर एक चीज़, तो आप देख सकते हैं। तो 260 पिन्स यहाँ पर है जो कि हमें ज़रूरत थी और इसी को हमने ऑर्डर किया। मॉडल नंबर थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, फ्रीक्वेंसी अलग हो सकती है, बट I will suggest जो भी आपका RAM का मदरबोर्ड सपोर्टेड है ना वो आप उसके ऊपर भी जाओगे दिक्कत नहीं होगा, नीचे मत जाना, ये चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। तो खैर यहाँ पर से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने यहाँ पर RAM को ही अपग्रेड क्यों किया उसके बारे में यहाँ पर मैं अगर आपको लाइव प्रूफ दिखाऊं तो आप देख सकते हैं। टास्क मैनेजर जब मैंने ओपन किया था तो यहाँ पर कोई भी यहाँ पर टास्क नहीं चल रहा था। मोर ऑप्शन में मैंने जा करके यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको दिखाया तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा RAM यहाँ पर से पहले से ही यूटिलाइज हो रहा है। और इसी केस में अगर मैं अगर दिखाऊं आपको एक एज ब्राउजर में दो तीन टैब अगर मैं ओपन कर दूंगा ना तो इसका हालत पूरी तरीके से खराब हो जाता है, यानी कि चार जीबी RAM जो यहाँ पर दिया गया है वो पूरी तरीके से यूटिलाइज होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। अब इस केस में अगर आप स्विच करोगे या और भी टैब ओपन करोगे तो पुराना टैब किल हो जाएगा, नॉट रिस्पॉन्डिंग हो जाएगा, और ये वाला सिनेरियो काफी लोगों के साथ होता है। तो इस वाले केस के अंदर आपको RAM upgrade करने की जरूरत है। तो इतना कुछ मैंने आपको इनिशियली इसलिए बताया ताकि आपको ना प्रॉपर आइडिया रहे कि आपको RAM upgrade करना है या SSD। अब देखो SSD अगर आप अपग्रेड करोगे तो आपका ओवरऑल laptop थोड़ा ज़्यादा फास्ट हो जाता है, बूट टाइम कम हो जाएगा, ऐप ओपनिंग टाइम काफ़ी कम हो जाते हैं, तो वो सब चीज़ होता है। लेकिन एक बार जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे ना तो वो RAM कहीं ना कहीं कंज्यूम करता है। तो RAM अगर आपका छोटा है, आप SSD कितना भी लगा लोगे काम सही से नहीं करेगा। I hope मैंने इस चीज़ को ना अच्छे से आपको समझा दिया। RAM से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस हमने अभी तक पोस्ट कर रखे हैं, अगर आपके पास टाइम होगा ज़रूर देख लेना। अब चलो मेन स्टेप की तरफ बढ़ते हैं जहां पर हम laptop को ओपन करेंगे। तो यहां पर से दोस्तों मैं टॉप डाउन शॉट आपको दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हमारा laptop है और यहां पर से जो हमने आपको दिखाया एट जीबी का स्टिक हमने मंगवाया है, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप चाहो तो देख सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर से कुछ Tool किट्स ये सब भी आपको जरूरत पड़ेंगे, क्योंकि हमें ना नट बोल्ट ये सबको, मतलब बोल्ट तो नहीं लेकिन हाँ जो स्क्रूज होते हैं ना उसको हमें ओपन करना होता है। और यहाँ पर से दोस्तों मैं बहुत दिनों से इसका इस्तेमाल करता आ रहा हूँ, लगभग दो तीन सौ के आसपास मिलता है। अगर आपके पास नहीं होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लेना, कुछ लिंक्स मैं आपको दे दूंगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर से अब चलो ओपन करने की बारी आती है। तो यहाँ पर से कोई भी ना एक अच्छा सा सीट ले लेना ताकि आपका laptop स्क्रैच नहीं हो। और सिंस हमारा ये HP का बहुत पुराना मॉडल है जिसके पीछे साइड यहाँ पर से जो बैटरी है ना वो डिसएंगेज हो रहा है। काफ़ी सारे laptop में बैटरी इनबिल्ड रहता है, तो देख लेना अपने हिसाब से, पहले आप बैक पैनल ओपन करना, बट हमारे केस में बैटरी वाला कंपार्टमेंट हम पहले ओपन करेंगे, जो कि आप देख सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर भी ना स्क्रूज हिडन रहते हैं। और बाकी यहाँ पर से जो सबसे मेन स्क्रू है ये वाला, जिसको आपको सबसे पहले निकाल लेना है, ताकि आपका सीडी वाला जो स्लॉट होता है, डीवीडी वाला, वो निकल जाए। आज के laptop में तो यार ये सब होता भी नहीं है, तो ये सब ऑप्शनल है, क्योंकि काफ़ी लोग पुराने laptop को भी अपग्रेड करते हैं। और बाकी जितने भी स्क्रूज यहाँ पर लगे हुए हैं सबको आपको निकाल देना है। और यहाँ पर से दोस्तों जो आपको लीड वाला सेक्शन रहता है ना, वहाँ पर भी कहीं-कहीं जो आपके रबर पैड होते हैं उसके नीचे भी स्क्रूज रहते हैं। तो अलग-अलग मॉडल में इस तरीके का सीन बनता है, आप इनको निकाल करके रख देना सही से। अब इसके बाद दोस्तों laptop को ना ओपन करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। अगर आप पहली दफ़ा ओपन करोगे तो शायद से थोड़ा डर भी लग सकता है, बट कोई बात नहीं, कोई भी शार्प टूल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं तो कुछ भी यूज़ कर लेता हूँ, मुझे काफ़ी सारे <laughs> laptop ओपन करने की आदत हो चुके हैं, तो दिक्कत नहीं आती है। बट हाँ, इनिशियल लेवल पे मैं समझता हूँ। कार्ड का भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो डेबिट कार्ड होता है उसको बस तोड़ मत देना, एक्स्ट्रा होगा उसको यूज़ कर लेना, या कोई भी मतलब ठीक ठाक वो ऑब्जेक्ट जो होता है ना प्लास्टिक ये सब का, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आप स्लाइड करोगे ना, आराम से इसका बैक पैनल निकल जाता है। हालांकि अगर मेटल बॉडी होगा तो थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है, बट प्लास्टिक बॉडी यार तो काफ़ी आसानी से निकल जाता है। एंड मेजॉरिटी ऑफ laptop जो बजट वाले होते हैं उसमें तो प्लास्टिक बैक पैनल ही होता है, तो I hope आप आराम से निकाल लोगे। अब एक बार जब laptop का बैक पैनल ओपन कर लोगे ना, तो अंदर का खूबसूरती आपको दिख जाएगा यार, मतलब बहुत ज़्यादा लाजवाब है। अगर आपके पास महंगे laptop होंगे, गेमिंग laptop होंगे ना, तो अंदर और ज़्यादा खूबसूरती दिखेगी। मैं सही मायने में बोल रहा हूँ, गलत मायने में मत लेना। बाकी हाँ, डस्ट ये सब तो अच्छे खासे यहाँ पर जमे रहेंगे, तो उनको ना आप साफ़ कर लेना, कोई भी ब्रश ये सब लेना, साफ़ कर लेना। मैंने तो अपनी दीदी वाला मतलब जो पेंट ब्रश था ना उसको उठाया और साफ़ कर दिया, मैं साफ ऑफ करके रख दूंगा वापस से, चुपके से उठाया था तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसी तरीके से साफ़ कर लेना, थोड़ा धीरे धीरे करना, अंदर डेलिकेट पार्ट्स होते हैं तो मतलब रगड़ के उड़ा मत देना, ठीक है। अब एक दो चीज़ और मैं आपको बता देता हूं जो कि थोड़ा टेक्निकल है बट जानना बहुत ज़रूरी है। आप laptop के बैक पैनल को ओपन करते हैं तो एक स्लॉट में भी हो सकता है कि सोल्डर्ड होगा और दूसरा स्लॉट खाली होगा, तो केवल एक ही स्लॉट में आप चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ कई सारे laptop तो अपग्रेडेबल भी नहीं होते हैं, मैंने आपको कई सारे वीडियोस में बताया भी है, तो वो सब चीज़ को थोड़ा ध्यान में रखना। और यहाँ पर से एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, कितना भी जीबी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपका मैक्सिमम सपोर्टेड है, बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अगर आप ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाला RAM यूज़ करोगे और आपके पास पहले से कम फ्रिक्वेंसी वाला है तो अंडर क्लॉक हो जाता है, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। अब चलो यहाँ पर से मेन पार्ट पे चलते हैं। जो हमारा RAM था एट जी बी वाला, हमने क्रूसिकल का यहाँ पर RAM ऑर्डर करके मंगाया था। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है। तो ये जो सेकंड स्लॉट है जो कि एम्प्टी है, उसी के अंदर हम इंस्टॉल करेंगे। तो इनिशियल जो RAM है हमारा, मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले से सैमसंग का था, मैंने आपको टूल का भी इस्तेमाल करके दिखाया था सॉफ्टवेयर का। तो ये फोर जी बी वाला RAM ऑलरेडी है लगा हुआ। तो जो सॉफ्टवेयर मैंने आपको इनिशियली दिखाया था ना, सब कुछ सही डेटा दिखाता है, तो आप उसका यूज़ कर लेना।
तो चलो इसको जहाँ था हमने उठाया था वहीं पर से लगा देते हैं। बस इस तरीके से स्लाइड करोगे सही से और हल्का सा नीचे की तरफ प्रेस करना, ज़्यादा जोर से नहीं करना। यहाँ पर ना आपको शक्तिमान बनने की ज़रूरत नहीं है, आराम से लगाना, क्लिक की आवाज़ आएगी, हो जाएगा काम। इसी तरीके से दूसरा RAM का है ना जो हमने ऑर्डर किया है उसको उस तरफ भी लगा देंगे हम लोग। तो इसी तरीके से आप भी यूज़ कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको स्टार्ट में बताया था, RAM upgrade करना laptop में सबसे ज़्यादा आसान होता है एंड इससे ज़्यादा आसान चीज़ मैं नहीं बता सकता आपको। I know कि ये वीडियो को मैं लंबा खींच रहा हूँ, बट हर एक प्रोसेस धीरे धीरे आपको सही तरीके से बता रहा हूँ, इसी वजह से। वैसे वीडियो अच्छा लग रहा है अभी तक यार लाइक कर देना। तो आप देख सकते हैं हमने फाइनली RAM को अपग्रेड कर दिया और ये जो हार्ड डिस्क पार्ट आप देख पा रहे हो ना, इसके ऊपर आप चाहो तो SSD लगा सकते हैं, बट वही है कि क्लोन ये सब करना पड़ सकता है। और हमारे laptop में एक प्रिविलेज है कि डीवीडी ड्राइव वाला ऑप्शन हमारे पास है पहले से, हम इसके साथ चाहें तो कैडी वाले हिसाब से ना अपग्रेड भी कर सकते हैं। उसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको अगर इंटरेस्ट होगा देख लेना। वैसे अगर मेरा फ्रेंड बोलेगा कि इसमें SSD लगा दे भाई, तो मैं उसका भी एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि यार हम लोग क्रिएटर है ना, हम लोग ना कंटेंट को मिस नहीं करते हैं। I hope आप इस चीज़ को समझते होंगे। अब चलो ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं, बहुत कर दिया है मैंने ऑलरेडी। इसका जो बैक पैनल है इसको चिपका देते हैं, मतलब लगा देते हैं, और जितने भी स्क्रू है ना सबको लगा करके जो बैटरी वैटरी है ना उसको सही से लगा देते हैं। और उसके बाद फाइनली मैं आपको laptop ओपन करके दिखाऊं, जो कि थोड़ी देर के बाद हुआ था डेफिनेटली। तो आप देख सकते हैं सब कुछ पहले जैसा है, कुछ भी यहाँ चेंजेस नहीं हुआ है। थोड़ा देर लगा था ऑन होने में, बट एक बार ऑन हो जाता है सब कुछ आप देख सकते हैं। तो इनिशियली जो मैंने सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आपको सारी चीज़ दिखाया था वही सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल मैं फिर से कर रहा हूँ। एसपीडी के टैब के अंदर अगर आप जाओगे तो आपको दिख जाएगा, इनिशियली स्लॉट वन में हमारा सैमसंग का था, स्लॉट टू में हमारा क्रूसिकल का था जो कि मैंने आपको दिखा दिया। ये थोड़ा सा ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाला हमने ऑर्डर किया था, अगर आपने कम वाला ऑर्डर किया है तो उसी के हिसाब से पूरा सेट हो जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। मैंने आपको सब कुछ समझा दिया। अब चलो टास्क मैनेजर ओपन कर लेते हैं, परफॉर्मेंस वाले ऑप्शन में जा करके देख लेते हैं कि कितना यहाँ पर से हमारा मेमोरी दिखा रहा है। तो कितना ज़्यादा मतलब खुशी होगी यार उस बंदे को, मतलब 23% केवल यूटिलाइज हो रहा है। इनिशियली यार 23% शायद से बच रहा था। तो चलो अब एज ब्राउजर ओपन करते हैं और कंट्रोल शिफ्ट टी प्रेस कर लेते हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी तीन टैब ओपन किए थे, उसको कट किया था। तो आप देख सकते हैं सारा टैब ओपन होकर के आ चुका है। और यहाँ पर से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जिसकी वजह से मैंने यहाँ RAM upgrade किया था, मतलब एक तरीके से ना laptop not responding condition में जा रहा था। अब आप देखोगे तो मेमोरी केवल 3.6 जीबी यूज हो रहा है, जो कि इनिशियली भी हो रहा था लेकिन 4 जीबी से यूज हो रहा था। अब यहाँ पर से 12 जीबी हो गया टोटल, फोर प्लस एट। तो इसी वजह से यूज करने का जो एक्सपीरियंस था, जहां पर not responding ये सब हो जा रहा था, बहुत सारे टैब किल हो जा रहे थे, दिक्कत आ रही थी, वो सब चीज़ दिक्कत यहाँ पर नहीं आएगी। और ये जो बंदा है ना वो चाहेगा तो मल्टीपल टैब्स को ओपन कर सकता है, अलग-अलग एप्लीकेशन को स्विच कर सकता है। अब अगर उसकी मर्जी रहेगी SSD डालने की तो मैं उसका भी वीडियो ज़रूर बना करके आपको दे दूंगा। तो यहाँ पर से दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बता दिया है, बाकी सारे यूजफुल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, ज़रूर चेकआउट कर लेना। सॉफ्टवेयर के भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। वैसे एक चीज़ मैं समझता हूँ, अगर आप पहली दफ़ा ये चीज़ करोगे तो थोड़ी हिचकिचाहट ज़रूर होगी, बट आपका भाई कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दिया है, बहुत कैजुअल तरीके से मैंने बताया है, तो पूरा प्रोसेस फॉलो करोगे बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। कमेंट करना, अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना, क्योंकि बाकी सारे भाई लोग भी जो यूज करेंगे ना इस वीडियो के थ्रू इन्फॉर्मेशन जो लेंगे उनको भी जान करके खुशी होगी और मैं तो खुश होऊंगा ही। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा होगा प्लीज लाइक करना यार, 2000 लाइक टारगेट तो बहुत छोटा लाइक टारगेट है, पार करा के जाना। लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेक कर लेना और साथ ही साथ पीसी रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्ट होगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.